फ्रेंड्स, जयपुर के अराउंड 18 टू 20 किलोमीटर दूर सिचुएटेड है दादर धाम। संत दादू के जो फॉलोअर्स हैं उनके लिए एक इम्पोर्टेंट रिलीजियस प्लेस है ये दादर धाम, उनके लिए एक इम्पोर्टेंट धार्मिक स्थल है। अगर हम एग्जैक्ट लोकेशन की बात करें तो जयपुर से अराउंड 20 किलोमीटर के पास एक गांव है जयरामपुर गांव, और उसी गांव के अंदर ही सिचुएटेड है संत दादू के जो फॉलोअर्स हैं, जो अनुयायी हैं, उनके लिए एक इम्पोर्टेंट प्लेस दादर धाम। दादर धाम किनके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया उसकी अगर हम बात करें तो स्टूडेंट जो दादू पंथी हैं, दादू जो पंथ है जो संत दादू दयाल के द्वारा स्टार्ट किया गया था 1554 के समय में। स्टूडेंट्स ये आपको पता होना चाहिए कि कब स्टार्ट किया गया था संत दादू के द्वारा, 1554। आप देखिए कि दिल्ली सल्तनत ख़त्म हो चुका है, मुग़ल जो डायनेस्टी है वो पावर के ऊपर आ चुकी है 1554 के समय में, क्योंकि पहला जो बैटल ऑफ पानीपत है, पानीपत की जो पहली लड़ाई है वो 1526 1526 के समय लड़ी गई थी। तो मुग़ल मुग़ल जो सत्ता है वो पावर के ऊपर आ चुकी है। उस समय में जो द-, संत दादू दयाल हैं उनके द्वारा यहाँ पे जो स-, दादू पंथ है उसकी स्थापना की गई 1554 के समय में। यहाँ पे अगर हम बात करें दादू पंथ के अंदर आपको जो शिष्य परंपरा है वो आपको देखने के लिए मिलती है। संत दादू दयाल के एक सौ बावन शिष्य हुआ करते थे, टोटल एक सौ बावन शिष्य हुआ करते थे, जिसके अंदर 100 जो शिष्य हैं, 100 शिष्य जो हैं संत दादू के, वो एकांतवासी हो गए थे, कहीं ना कहीं ऐसी जगह चले गए जिनका पता नहीं है। बट अगर हम बात करें जो 52 शिष्य बचे हैं एक सौ बावन के अंदर में से, तो 52 शिष्य ऐसे हैं जिन्होंने जगह जगह पे दादू दयाल के जो, अ, इम्पोर्टेंट स्पीच हैं, जो उनके इम्पोर्टेंट सिद्धांत हैं, उनको लोगों तक पहुंचाया। उन्हीं 52 स-, शिष्य के द्वारा जहाँ पे जगह जगह पे जो स-, यहाँ पे इनके जो, अ, संत दादू दयाल के जो इम्पोर्टेंट सिद्धांत हैं जिनको लोगों तक पहुँचाया, उन, उन, उन स्थानों को कहा जाता है द्वार के रूप से। तो इसी वजह से आप देखें इस स्थान का जो नाम है वो दादर धाम है, क्योंकि दर जो वर्ड है एक द्वार का वर्ड के रूप में यूज किया जाता है लोकल लैंग्वेज के अंदर राजस्थान में। आप देखें कि अगर हम बात करें यहाँ पे, या स्थान भी बोल सकते हो आप, दर का जो मीनिंग है वो स्थान भी है। तो उसी में द-, संत दादू दयाल के एक इम्पोर्टेंट शिष्य हुआ करते थे जगजीवन। जगजीवन की ये तपोस्थली है दादर धाम। दादर धाम के अंदर जो संत जगजीवन हैं उनके द्वारा तपस्या की गई है, और इसी दादर धाम के वहाँ पे सिचुएटेड है दादू दयाल का मंदिर भी सिचुएटेड है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें दादू दयाल के बारे में, तो दादू पंथ के जो लोग हैं उनकी, इनका जो पंथ की जो स्थापना है 1504 के समय हुई, 1554 के समय, 1554 के समय संत दादू दयाल के द्वारा की गई। दादू पंथ के जो लोग हैं भगवा जो इस वस्त्र हैं, जो भगवा जो कपड़े हैं वो ये पहना करते हैं, भगवा कपड़े पहनते हैं संत दादू दयाल के जो फॉलोअर्स हैं।
नागा और निहंग दो इनकी शाखाएं आपको देखने के लिए मिलती हैं। और जो मूर्ति पूजा है, भेदभाव है, आडंबर है, इससे कम्प्लीटली इसका विरोध करते हैं, इसका अपोजिशन करते हैं। और कम्प्लीटली अगर हम इनके कुछ सिद्धांतों की बात करें, दादू पंथ के जो इम्पोर्टेंट सिद्धांत हैं उनकी बात करें, तो इसके जो अनुयायी हैं, दादू पंथ के जो अनुयायी हैं, ये कंप्लीट कंप्लीटली जो लाइफ साइकिल है उसके अंदर अनमेरिड आपको देखने के लिए मिलेंगे, शादी ये लोग नहीं करेंगे, अविवाहित आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसके अलावा जीवन काल में किसी दूसरी गृहस्थी के जो बच्चे हैं उनको ये गोद लेते हैं, उनको ये यहाँ पे गोद लेने के बाद में उनको अपना शिष्य बनाया जाता है इनके द्वारा, दादूपंथी के जो फॉलोअर्स हैं उनके द्वारा। इसके अलावा जो दादूपंथी के जो लोग हैं मंदिर और मस्जिद के अंदर भी नहीं विजिट करते हैं, ना माला पहनते हैं, ना तिलक लगाया जाता है इनके द्वारा, ना ही ये सिर के ऊपर चोटी रखते हैं, मूर्ति पूजा भी नहीं करेंगे, मूर्ति पूजा का भी ये विरोध करते हैं। दादूपंथीज की अगर हम बात करें तो नगरों में ना निवास करके ये दादू के जो द्वार हैं वहाँ पे ये निवास करते हैं, दादू द्वारों के ऊपर ये रहा करते हैं। और दादू की जो वाणी का जो पाठ है, जिसे कि हम दादू की वाणी कहते हैं या dadu dayal की वाणी के रूप से भी जानते हैं, जिसके अंदर आपको 5000 के आसपास जो छंद हैं वो देखने के लिए मिलते हैं दादू की वाणी के अंदर में। और आप देखें कि जो ढूंढाड़ी जो लैंग्वेज है, जो जयपुर के आसपास जिस भाषा का यूज़ किया जाता है, उसका यूज़ काफ़ी किया गया है दादू वाणी के अंदर में। तो दादू वाणी का ये लोग पाठ करते हैं दादू के द्वार के ऊपर रहते हुए। दादूपंथी के जो लोग हैं वो अपनी डेड बॉडी को नहीं जलाते हैं, ना ही उसे दफनाया करते हैं। इनके द्वारा इनके जो डेड बॉडी है उसे यहाँ पे पशु पक्षियों के खाने के लिए जंगल के पास छोड़ दिया जाता है और वहाँ पे जो पशु पक्षी जो हैं वो इसको खाया करते हैं। तो ये कुछ दादूपंथी की कुछ इम्पोर्टेंट सिद्धांत हैं जिनके बारे में हमने discuss किया। नारायणा नाम की एक गद्दी है जो दादू पंथ की सबसे प्रधान गद्दी के रूप से जाना जाता है, सबसे प्रधान गद्दी हुआ करती है नारायणा। तो ये दादूपंथी के जो लोग हैं ईश्वर को सर्वशक्तिमान मानते हैं, भगवान जो दादू की जो वाणी है उसका पाठ करते हैं, द्वार के अंदर वो रहा करते हैं, नगरों में नहीं निवास करते। ढूंढाड़ी जो भाषा है उसका यूज किया गया है, जो जयपुर के आसपास बोली जाती है, ढूंढाड़ी जो बोली है उसका यूज किया गया है इनके द्वारा। तो ये संत दादू से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन थी। और दादर धाम जो उनके एक इम्पोर्टेंट शिष्य हैं जगजीवन, उनके बारे में हमने discuss किया कि जगजीवन के द्वारा ये तपोस्थली है दादर धाम जो जयपुर के पास सिचुएटेड है। तो स्टूडेंट्स हम आपको अपडेट करते रहेंगे ऐसे ही। Thank you students, thank you very much.